गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel stock of the day में। और आज हम बात करेंगे एक penny stock Jaiprakash associate के बारे में, जो कि एक स्मॉल कैप कंपनी है और सीमेंट और कंस्ट्रक्शन की ये कंपनी है। इसके बारे में आज हम बात करेंगे। penny stock है ये, एक बहुत ही उम्दा स्टॉक है, यानी कि बेहतर। और अगर आप नए इन्वेस्टर हैं तो इसमें आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। नए इन्वेस्ट इन्वेस्टर्स के लिए बहुत ही उपयोगी स्टॉक है ये। ये आप देख सकते हैं इसकी जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो है एक हज़ार आठ सौ बहत्तर करोड़ रुपए और अर्निंग पर शेयर 5.83 यानी पाँच रुपये तिरासी पैसे। पी रेशो जो इसका है वो एक रुपये बत्तीस पैसे का है। ये सीमेंट और कंस्ट्रक्शन मटेरियल की कंपनी है। अपडेट आप देख रहे हैं, इसका जो प्राइस है वो सात रुपये सत्तर पैसे पे ये बंद हुआ था। वन वीक का मैं इस पे चार्ट लगाता हूँ। वन वीक में देखिए आपका जो ये चार दिसंबर को इस शेयर का जो प्राइस था वो चार रुपये चार पैसे मात्र का शेयर प्राइस था इसका। वन मंथ का अगर मैं चार्ट लगाता हूँ तो देखिए वन मंथ में इसकी जो प्राइस थी वो ये देखिए बारह नवंबर का इसमें दिखा रहा है, तीन रुपये पचासी पैसे का ये शेयर प्राइस इसमें शो कर रहा है। इसी तरह थ्री मंथ का हम चार्ट लगाते हैं तो देखते हैं तीन रुपये सत्रह पैसे, तीन रुपये पचास पैसे और ये ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ सितंबर को हम देख रहे हैं ट्वेंटी फोर को दो रुपये पचहत्तर पैसे पे ही आ गया था। देखिए अभी ऐसा क्या हुआ है कि एकदम से ये जो शेयर है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो गया है और इसमें काफ़ी बढ़त आ गई है, काफ़ी बढ़ रहा है ये। देखिए क्योंकि अभी जैसा कि आपने देखा एक से दो महीने का ही समय हुआ है और ये अभी सात रुपये से ऊपर यानी कि आठ रुपये के लगभग चला गया है, यानी कि इसका प्राइस है। अभी मैं वन ईयर पे आप एक बार मैं आपको वन ईयर का चार्ट इसमें शो करता हूँ। वन ईयर में देखिए आप, ये सत्ताईस दिसंबर 2019 का चार्ट मैंने यहाँ पे देखा, आपको जो शो हो रहा होगा स्क्रीन पे दो रुपये सात पैसे इसकी प्राइसेस थी। यहाँ पे वॉल्यूम शो कर रहा है कि इस दिन जो ट्रेडिंग हुई थी वो किस तरीके की ट्रेडिंग थी, किस तरह कितने शेयर की ट्रेडिंग हुई थी, वॉल्यूम शो कर रहा है वो, ठीक है। तो इस तरह से आप ये चेक कर सकते हैं। डिलीवरी क्वांटिटी में अभी मैं आपको बताता हूँ जो बीते हुए चार से पाँच दिन के लिए, जैसे आठ दिसंबर की डिलीवरी हम चेक करते हैं तो ट्रेड क्वांटिटी जो थी वो इसमें देखिए दिसंबर आठ दो हज़ार बीस आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा। और इसमें जो ट्रेड क्वांटिटी यहाँ पे नीचे शो कर रही है दस करोड़ इकहत्तर लाख पच्चीस हज़ार सात सौ बयासी और डिलीवरेबल क्वांटिटी है वो thirty eight point five percent जो कि यहाँ पे शो हो रहा है। देखिए चार करोड़ बारह लाख तीन हज़ार आठ सौ बत्तीस। इसी तरह ये देखिए आप चेक कर सकते हैं यहाँ पे। फिर ये दिसंबर ग्यारह की मैं आपको ये जो ट्रेड क्वांटिटी इसमें दिखाऊं जो कि यहाँ पे शो हो रहा है, देखिए five four point nine percent की जो डिलीवरेबल क्वांटिटी थी, जो कि कुल जो शेयर हैं वो थे तीन करोड़ सतहत्तर लाख तेरह हज़ार दो सौ छब्बीस और नीचे ट्रेड क्वांटिटी शो कर रहा है, तो वो आप चेक कर सकते हैं, इस पर अपडेट आप देख सकते हैं। ये देखिए अगर इसमें हम देखिए वन ईयर का जो चार्ट मैंने ये दे, इसमें आप देख रहे हैं वन ईयर का जो दिखा रहा है point two four three point eighteen percent इसने जो रिटर्न दिया है। एटी एट पॉइंट मैं आपको अपना पोर्टफोलियो भी इसमें आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से। देखिए शेयर होल्डिंग पैटर्न हम इस बात चेक करते हैं। इसका प्रोमोटर के पास thirty eight point sixty one की शेयर होल्डिंग है और पब्लिक शेयर होल्डिंग है sixty one point three nine की, एफ I I's के पास वन पॉइंट फोर सेवन और डी I के पास टू पॉइंट फाइव जीरो की, नॉन इंस्टीट्यूशंस के पास फाइव सेवन पॉइंट फोर टू का है, ठीक है। इसमें कुछ शेयर गिरवी भी हैं twenty point two zero point one six की कुछ इस पर शेयर जो होल्ड होल्ड पे है, यानी कि ऋण वो शेयर होल्ड प्रोमोटर्स होल्डिंग पे है, इसके शेयर गिरवी रखे हुए हैं, ठीक है। बट फिर भी कंपनी काफ़ी अच्छा वैल्यूएशन है और जो प्राइस है वो बहुत ही अच्छा है। देखिए इसकी और अधिक जानकारी के लिए मैं आपको लेके चलता हूँ टिकर टेप पे, जो कि एक बहुत ही अच्छा ऐप है वह स्टॉक की एनालिसिस करने के लिए। तो आप भी टिकर टेप यूज़ कर सकते हैं, जो कि स्टॉक एनालिसिस करने के लिए बहुत ही बेहतरीन प्लेटफॉर्म है। देखिए यहाँ पे मैंने लिखा जयप्रकाश एसोसिएट, आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये शो कर रहा है इंडस्ट्रियल है, स्मॉल कैप है, मॉडरेट रिस्क, यानी कि अगर आप इसमें इन्वेस्ट करते हैं तो ज़्यादा इसमें रिस्क नहीं है। देखिए वन डे का चार्ट इसमें शो कर रहा है, सात सात रुपये पचपन पैसे का हाइक बनाया था और सात रुपये पंद्रह पैसे लो था इसका, बंद हुआ था ये सात पचपन पे, ठीक है। तो इसी तरह वन मंथ का आप चेक कर सकते हैं। देखिए मंडे को इसमें चार रुपये अस्सी पैसे, फिर ट्यूसडे पाँच रुपये पचहत्तर पैसे, फिर वेडनेसडे छः रुपये तीस पैसे, इसी तरह फिर थर्सडे को सिक्स नाइन्टी यानी छः रुपये नब्बे पैसे आ गया था। वन वीक का ये चार्ट आप चेक कर सकते हैं। वन मंथ का आप चार्ट लगाएंगे यहाँ पे तो देखिए ये नवंबर में चार रुपये दस पैसे था, फिर नवंबर तेईस को चार रुपये आया, फिर दिसंबर को जो थ्री एटी फाइव और इस तरह फाइव ईयर का आप देखेंगे तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कि जो मैक्सिमम रहा ये तीस रुपये हाई रहा ये तीस रुपये पैंतालीस पैसे और लो ये एक रुपये पाँच पैसे तक का इसमें बना है।
यहाँ पे नीचे देखिए ये आप इसमें शो रहा है इंट्रेंसिक वैल्यू, तो डेटा अवेलेबल नहीं है इनके पास। और इसमें रिटर्न एफ डी रेट्स में भी ये रेड शो कर रहा है, डिविडेंड भी नहीं है कोई भी, एंट्री पॉइंट भी ये बता रहा है कि not a good time to invest stock in overbought zone, यानी कि अभी ये स्टॉक जो है ओवरबॉट जोन में है। रेड फ्लैग कह रहा है कि स्टॉक इन एसएम लिस्ट, यानी कि अभी जो ये स्टॉक है इसमें ख़रीदना, जो ये यहाँ के जो एनालिसिस टिकटे पे जो भी एनालिसिस हैं वो बता रहे हैं कि ये डिफ़ॉल्ट प्रोबेबिलिटी है इसकी कैटेगरी। ये देखिए यहाँ पे भी मैंने अभी आपको देखा था पी रेशियो 1.68 यहाँ पे शो हो रहा है। और ये जो फोरकास्ट यानी कि आप नेक्स्ट वन ईयर के लिए, तो यहाँ पे कोई भी एनालिसिस की राय यहाँ पे नहीं दी गई है। नीचे आप आपको स्क्रॉल करेंगे, नीचे आएंगे तो यहाँ पे डिटेल्स, होल्डिंग की डिटेल आप चेक कर सकते हैं। होल्डिंग में देखिए ये यहाँ पे शो हो रहा है कि अभी दिसंबर 2019, मार्च 20, जून 20, सितंबर, तो ये सितंबर आप चेक करेंगे तो देख 58.6% अदर पार्टीज़ के पास। और ये जो येलो में आपको दिखाई दे रहा है प्लेज प्रमोटर होल्डिंग, यानी कि ये शेयर गिरवी रखे हुए हैं म्यूचुअल फंड के पास। Point zero point zero two percent की जो इसमें हिस्सेदारी है, और डी I I's जो है वन पॉइंट एट सिक्स का है, और एफ I I's के पास वन पॉइंट फोर सेवन की हिस्सेदारी इसमें करी गई है। यानी कि स्टॉक जो कंपनी बिल्कुल यानी कि स्मॉल कैप है, बट फिर भी इसमें जो कंपनीज है, डी I I's है और एफ I I's, वो इसमें इंटरेस्ट दिखा रहे हैं, इसमें माल खरीद रहे हैं, इसमें इन्वेस्ट कर रहे हैं। तो देखिए मैं भी आपको यही बताऊंगा, यही कहना चाहूँगा कि अगर आप नए इन्वेस्टर हैं तो ज़्यादा वैल्यूएशन नहीं है, ज़्यादा प्राइस नहीं है, आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं, आप सीख सकते हैं, सीखने के पर्पज़ से कर सकते हैं। अगर आप ज़्यादा पैसा भी निकल लगाना चाह रहे हैं तो आप थोड़ा पैसा भी ला सक, लगा सकते हैं। इस पर जो मार्केट एक्सपर्ट हैं जैसे Sanjivebhasin जी की न्यूज़ मैं आपको अभी शो करता हूँ, ये भी दिखाता हूँ इसी वीडियो में, आप देखें आगे। चार महीने पहले, तीन महीने, चार, तीन से चार महीने पहले का जो न्यूज़ है वो वीडियो मैं शेयर करता हूँ, आप इसमें सुनिएगा बिल्कुल। तो उन्होंने भी इसको रिकमेंड किया था फर्दर के लिए। तो जैसे कि अभी मैं भी इनिशियली है, शुरुआत ही है, तो मैंने भी सीखने के पर्पज़ से ये शेयर मैंने भी लिया था और ये मैं अपना जो पोर्टफोलियो है वो मैं आपको दिखाता हूँ। मैं अपना जो मैंने खुद वो उस टाइम जो सीखने पर्पज़ से जो भी शेयर लिए हुए हैं वो अभी मैं आपको वीडियो में शो करता हूँ और मैं वीडियो भी आपको दिखाऊंगा। और आपको भी मैं यही राय दूंगा कि आप इसमें इन्वेस्ट करें और सीखने के लिए तो ये बहुत ही अच्छा स्टॉक है, एक penny stock है, ज़्यादा वैल्यूएशन नहीं है, ज़्यादा प्राइस नहीं है।
ये देखिए, मैं, मैंने JP associate का जो कंपनी है आप देख रहे हैं ऊपर जो ग्रीन में 7.70 शो कर रहा है। मैंने अपना खुद का आपको पोर्टफोलियो दिखाया है, खुद का मेरा पोर्टफोलियो आप इसमें देख रहे हैं। देखिए केवल सोलह सौ रुपये वन सिक्स ज़ीरो ज़ीरो इन्वेस्ट किए हैं और करंट में जो उसकी जो वैल्यूएशन है वो है तैंतीस सौ ग्यारह रुपये, यानी कि डबल से भी ज़्यादा, हंड्रेड परसेंट से भी, यानी कि सौ प्रतिशत से ज़्यादा इसने रिजल्ट दिए हैं, यानी कि डबल जो पैसा हुआ है। बिल्कुल ये जो वैल्यूएशन है यानी कि जो प्राइसेस है वो बहुत छोटा अमाउंट जो है बहुत छोटा है, लेकिन फिर भी मैं आपको रियायत दूंगा। इसी तरह से आप भी स्मॉल अमाउंट इन्वेस्ट करके आप एक सीखने के पर्पज़ से आप इसको ले सकते हैं। अगर आप ज़्यादा अमाउंट लगाना चाहें तो वो भी लगा सकते हैं, बट वो आपके रिस्क पे होगा, आपको भी खुद अपनी एनालिसिस करनी होगी। तो ये थी जयप्रकाश एसोसिएट जो कि सीमेंट और कंस्ट्रक्शन की कंपनी है और ये penny stock एक है। तो मैं तो आपको यही राय दूंगा, आप अगर नए इन्वेस्टर हैं आप सीख सकते हैं, बहुत ही अच्छी कंपनी है। और Sanjivebhasin sir ने CNBC news मैं आपको इसी वीडियो में शेयर कर रहा हूँ, जिसको आप देखें, जिन्होंने इसको रिकमेंड किया था और अभी भी वो फर्दर इसके लिए रिकमेंड कर रहे हैं। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you very much.
JP के पास आज की डेट में पांच मिलियन टन की कैपेसिटी है, लोगों को शायद पता नहीं, और उसका अभी भी कंस्ट्रक्शन और रियल एस्टेट में काम बहुत ज्यादा है। लेकिन आपको पता है debt overhang and so on and so forth है, लेकिन उसकी मार्केट क्या है, even after doubling from 150 to 3 is 800 crore per ton. अगर आप उसका कहीं भी वैल्यूएशन लगते हैं तो चार से पांच हजार करोड़ की मार्केट कैप कम से कम होती है, which tells me a fair value of 12 rupees, 10 to 12 rupees can be there in the next one year. तो अगर लोग बाग को मैं जनरली रिकमेंड नहीं करता, मगर अगर आपको कोई मल्टी बैगर, अ, जो आप सोचते हैं penny stock में दिख सकता है on the base of this valuation of cement and other businesses, it has to be JP. I think ढाई तीन रुपए में it has got all the negatives priced in. अब it's a matter of time कब उसकी रियलाइजेशन आए, but it can be a 4 to 5 bagger in the next 1 year.